जोश जोश में राजेश ने ले लिया भूतनी से पंगा फस गया एक नई मुसिबत में कल तक जो था भला चंगा आईए देखते हैं क्या राजेश भूतनी से बच पाएगा या इस जाल में और फस्ता जाएगा काएगा र Jason यह थिंगो काएगाएए बार भूतनी घोमरीं धेकर युण तियनों को पकड़तो नहीं लियाँ जेलेजिगोच्य में ययसा हो सकता रादी? skilled क्या? कैंट, त८्हों कहें? सुट त८्हों कहें? वंदु कहा है? तुम्हों दॉड़्यों वागेते? लोग बस बार एफी तेलनेग कहेते? क्या हो डड़ी? आप इतने टेंशन में क्यो है? नहीं नहीं याँ टेंशन में कहा में वंदु को देख गया तो हाँ? ममी, हाँ? क्या हुआ? कहाँ गई थी तो इतनी हाथ को मुझे बिना बता है? कहाँ गई थी मतलब कोई आउटो स्टेशन दोड़ी ना गई थी कि परमेशन लेके जाओंगी राज? हाँ. यही फूल साइट पे वॉक कर रही थी. क्या हुआ? आम.. क्या हुआ? क्या हम लोग रेस्टोन में गए था ना? हाँ? Oh my god! मैंने सोचा भी नहीं था कि बात इतनी बढ़ जाएगी. कुछ भी हो जाएगी. तुम लोग वो रूम नंबर 13 में तुम लोगा जाना कैंसल बस. हाँ, हाँ. कैंसल. 100% कैंसल. हाँ. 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 लेकिन सिर्फ हर्षद भाई और दक्कु भाई का जाना कैंसल. हाँ? क्योंकि रूम नंबर 13 में मैं अकेला जाऊंगा. हाँ. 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 नहीं, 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 राजेज़ भाई. मैंना आपको अक्केला नहीं जाना दूँगा, नहीं. जाएंगे न तो, सब साथ जाएंगे. वरना कोई नहीं जाएगा. हाँ, राजेश भाईया. एक तरफ तो आप कहते हो कि भूद भूद कुछ नहीं होता, और दूसरी तरफ आप हर्षद और दक्षेश भाईया को ले जाने से माना कर रहे हो. तो इसका मतलब तो यही होता है ना, कि आप डर गए हो और आप मानते हो के भूद होते है. हाँ, और अब जब यह मान ही लिया है, तो रूम नंबर तेरा मी जाने की जरूरत ही क्या है? हाँ, या इलाही, कोई मुझे बताये, ये माजरा क्या है? तालिया क्यों या मेनी भाभी जियोती भाभी बिलकुल सही कह रहे है, राज. हाँ, रूम नंबर तेरा में जाकर तुम लोग यही प्रूफ करना चाहते थे ना, कि वहाँ कोई भूतनी नहीं है और भूत भूत कुछ नहीं होता है हाँ तो जब तुम सब ये मानते हो कि उस कमरे में भूतनी है और भूत होते हैं तो फिर प्रूव करने के लिए बचा क्या है सही है वन्ना बे बचा है बचा है जो पहले बचा था वो अब भी बचा है पर सिर्फ इतना था कि पहले हम तीन थे लेकिन अब मैं केला जाओंगा और वो इसलिए जाओगा क्योंके रेस्टोरंट के बाहर दक्कु भाई और हर्षण भाई की मैंने हालत देखी भूतनी की जलत पाते ही दोनों की हालत खराब होई थे मैं कुछ और पता लगाऊं से पहले ये दोनों मुझे अपने साथ वहां से खीच कर ले गए अरे राजेश भाई आपकी बलाई के लिए तो खीच कर लेके गए थे क्ये बात कर रहे हैं राजेश भाई वरना वह भूतनी हम तीनों की बना देथी चत्नी अरे वा इस चुका है कि रूम नंबर 13 में मैं अखेला जाओंगा जड़ी यह लीजे यह मैंने आपके लिए बनाया है मैंने हॉरर मुवी बे देखा है कि इसको देखके भूत बाग जाते है पीचा उसे भूत भागते होंगे भूतनी नहीं वह एक भूतनी है पर कोई ऐसी वैसी भूतनी नहीं बेटा अपनी गर्दन को यूं अपनी यह बड़ी बड़ी आखें लाल लाल ओ माइगाड ओ अफवाई लाल क्यों यह सब बोलकर बच्चों को डरा रहे हो हाँ आप जैसे लोगों की बेहुदा कहानियों की वज़ा सली भूतों को लेकर अफवाई पहलती है राज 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 प्लीज मैं फिर से सोच लों डों अधवरी बंदू मुझे कुछ नी होगा दाड़ी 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 बच जाओ प्लीज ने तो रो मत सकी रो मत अथना तुमारे डाड़ी को कुछ नी होगा एक रूम में तो जाना है जिंदगी प्यार कागीत है इसे हर दिल को गाना पड़ेगा अच्छा हुआ सबको बोल दिया घर में बैठ जाओ और ना यहां के बाबूल की दुआएं लेतीजा टाइप की फीलिंग देने लग जाते मुझे बारा तेरा खबरदार जो लाइट आन की तो अंधेरा पसंद है मुझे और तुम भी अच्छा है वान जटर्ड़ वान पानी बरभाद करने वाली बुत नहीं वहाँ नहीं, यहाँ आओ, मेरे पीछे आओ, मैं तुहे अपनी दुनिया में ले चलू आओ, तुम कोई भी हो, तुम मुझे बेवकुफ भी मना सकती, मैं तुमहरा राज पता करना है तो आओ, रिष्पान करना हुआ वाँ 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 वै ह।ई वै हॏ表 तरे नहीं है। क्या यह है? ताइमिंग बंद हो गया जिम का? उगाउट यह कर रहें आप और यह क्या है? यह कपणे? यह क्या है। यह टाइम नहीं है? मैं औरदी मर चुकी हूँ. बंदू तूम? मैं बंदू नहीं हूँ. चान्नी. रूम नंबर तेरा की चानी वीए पुम्राइब को घुल कि रूदी को घुल का रूदी को घुल कि आतके यार पीए आज मैं तुम्हें अपने साथ ले जाओंगी कहाँ अपनी दुन्या में ओपर निल्ष प्लीज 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 तुम्हारी बीज को तुम्हारी प्लीज, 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 प्लीज. मैम्मा. मैं जूए adalah anda. कौन मा황? मम्मा! क्याँ मा. मैं मैं, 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 मैं. flu.. क्याँ वा. हुआ के भो हुआ.. आहन की रोगाला नोगा देलुड़ ऑन काउन का जडाला? कॉड़ ऑ का रे उला का एप ऑाल जाप इंग यू ताइंक है इत्ना बड़ा इंशnaire तौरी सॉरी तौरी टाइंक कि यूजर गयोर 2 अट जियन दोह करण परे फें Creed वन्ना भाभी, वन्ना भाभी, शमा कर दीजे, शमा, आप जैसे सुन्दर सन्नारी के खिलाब जाने की पहली बार में ने हिमाकत की है, दिकार है मेरे जीवन पे, मुझे चल्लु भर पानी में डूप कर मर जाना चाहिए, यह उल्लु, यह ने चल्लु, डूप जाए, आपने पाशक। पन्ना भावी आप मुझे बताईए ना कि आपना ये ये प्लान कब और कैसे बनाया ये प्लान अचानक ही बन गया था था कुभाई बॉन्फाय के टाइम पे वो तो तैना कुछ नहीं होता है ये सब मन का वहम है और मैंने अर मैं जहां पर रहता था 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 मम्मी मम्मी दाड़ी सच में तुने ब्रेव है तो दाड़ी को तराते है ना मसाईगा ने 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 मम्मी प्लीज हम किता बूर होगे है कुछ नहीं चीज करता है ना ओके और फिर जब मार्फतिया जी वहां पर आए तो मैंने उने एक मैसिज भेजा रहा है एक बात बताईए आपके इस रिसॉर्ट में कभी ऐसे कोई भूच भूच का खिस्सा हुआ है वहला है फिल्लम हंड़ड परसेंड हुआ हो रहा है इसकी उमी मार्फतिया जी यहां लोग भूचों को लेके कुछ ज़ादा ही डिंगे हांक रहे है आप रिसॉर्ट में भूच है ऐसी कोई फिक्शनल स्टोरी बना के सुनाइए ना इनको प्लीज अधिन यही देख मुनमुन का मेसिज आए और फिर मार्फतिया जी ने वहां खड़े खड़े वोरूम नंबर 13 वाली भूचनी का कमाल का प्लान बना दिया और उसके बाद ममा ने सम लेडिज और हम तीनों के साथ मिलके उस भूचनी को एक्टिवेट किया येस रेस्टोरंट और जी मेरिया में जो कुछ भी हुआ ना वो उस तेरा नंबर वाली भूचनी का ही काम है तुम अपनी हिम्मत दिखाओ मैं अपना जल्वा दिखाऊंगी और फिर जब आप लोग दिनर के लिए गए ना तो मैंने और यामिनी भाबी ने मिलकर लाइट का फ्यूज निकाल दिया और लाइट आफ कर दी और फिर वंदना भाभी भूतनी बनकर आई और आप लोगों को डरा और आप तीनों डर बिगे अपर राजश भाई आपको भूतनी बनना बैन है यह कब पता चला हाँ तुम्हें कैसे पता चला और कब पता चला हाँ जब तुम्हारी पहली जलग देखे तब तुम्हारा एक नाखुन देख लूगा न तुम्हें तुरंट पहचान जाओंगा कि यह तो मेरी बंदू का नाखुन है और यहां पर तुम तो पूरी की पूरी मेरे सामने घूम रहे थी बुतनी बनके और फिर लाइक का आना जाना मार्फथया जी का भाग कराना तब मुझे दाउट हुआ वाूट कि मार्फथया जी भी मिले हुएं इस ब्रेशड इंत्र में अए नँँ इस मार्फथया की नोकरी गई मैं इसकी कंप्लेंट करूंगा दकु भाई प्ली जाने दिजे न क्यूं करूंगा, क्यूं करूंगा ऐसे इंसान की कंप्लेम जो एक सुन्दर साथ सी समिनाली का साथ दे रहा हूँ पर डाड़ी, आपको ये कैसे पता चला कि मैं और अधरव भी इसमें मिले हुए हैं तुम लोग जब रात को टहल के वापिस रूम पर आये ना, तब मैं सोचे लग गया कि, अरे, जो बच्चे रोज रात को जल्दी सोते हैं वो आज टहल ने बाहर कैसे निगल पाए और फिर मम्मी आई तो मुझे शख हुआ और वो शख यकीन में बदला जब मेरे पीठ पीछे तुम लोग ऐसे हाइफाइज दे रहे थी, ऐसे से कर रहे थी और ऐसे से कर दे थी वो डाड़ी अब अपने पीठ की फीचे भी देख सकते हो अगर सामने आइना लगा हो तो तुम लोगा रूम नंबर तेरा में जाना कैंसल है अन्दर परसेंट कैंसल हाँ अब यह तैय हो चुका है कि यह रूम नंबर तेरा में मैं अकेला जाओंगा अचा ओके सारी बाते समझ में आगी बंदू एक बात बताओ वो लोहे का रॉड तुमने ऐसे का यह मरोडा कैसे शनी जोल कैसे होगे तुम डाड़ी वो अचली रॉड रबर की थी और उसको लोहे जैसे पेंट किया था ओके लेकिन लेकिन मंदू एक मिनिट जब तुमने वो लोहे का रॉड ऐसे पटका तो फिर वो आवाज कैसे आई तो सब समझ गया ना कि भूत भूत कुछ नहीं होता एक बात मैं कन्फेस करना चाहता हूं महान फिल्मेकर होरर फिल्मे बनाने वाले आलफर्ड हिचकॉफ उन्हें में पता था कि भूत भूत कुछ नहीं होते लेकिन वो भी भूतों से डरते थे ऐसे ही मैं भी आसे डरता हूं भूतों से वी न्यूट वाले इंसान हो रोबो नहीं हो समझे ना और मुझे एक बात बताईए यहां पर जितने लोग मौजूद है सब लोग एक बात बताईए कि दुनिया में ऐसा कोई इंसान है जो किसी भी चीज से डरता ही ना हो है कोई ऐसे तो कही होंगे पर डर को भी जिससे डर लगे वो दुनिया में सर्फ एक ही है यह रूल्स मत्रव रूल्स एम दक्षे जोशी पुरा अंजान भूच से तो निकली जान पहचान राजेश भी इस बार बंदना को गया मान अंजान भूल्स अंजान भूल्स